कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता Sachin Pilot हमारे साथ हैं। सर, सबसे पहले तो बजट पे कल आपने अपनी प्रतिक्रिया जो पहली दी वो ये थी कि इतना दूरगामी है कि दूर दूर तक कुछ नजर नहीं आ रहा। अब इसके बाद जो है लोग जो प्रतिक्रियाएं आ रही हैं उस पर आपको क्या कहना है, क्योंकि कुछ लोग हैं वो कह रहे हैं ये तो अमृत काल जो ईरा है उसकी बात की गई है।
देखिए, बीजेपी सरकार बनी थी तो उन्होंने प्लानिंग कमीशन को ख़त्म कर दिया। जो पंचवर्षीय योजना की हमारी प्लानिंग थी उसको ख़त्म कर दिया था। अब ये 25 साल की प्लानिंग बता रहे हैं, लेकिन सात साल में जो किया उसका लेखा जोखा नहीं है। और 25 साल में देश में क्या होगा नहीं होगा ये बहुत दूरगामी हो गया। इतना हो गया कि आज यथास्थिति को संज्ञान में लिए बिना उन्होंने बजट बना दिया। देश में तीन मुद्दे सबसे ज्वलंत हैं, रोजगार, महँगाई और किसान। तीनों पर किसी, किसानों पे तो वित्त मंत्री महोदया ने 90 मिनट के भाषण में तीन मिनट का सिर्फ समय जाहिर किया है। ना तो एमएसपी पे बात करी, कृषि का बजट घटा दिया बीस हज़ार करोड़ में रुपए कम कर दिया, ग्रामीण मंत्रालय का बजट भी कम कर दिया बीस हज़ार करोड़ से, नरेगा का कम कर दिया अट्ठारह हज़ार करोड़। आप हर जगह कटौती कर रहे हैं और चर्चा कर रहे हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग की, ड्रोन की। कितने किसान ऐसे हैं देश में जो ऑर्गेनिक खेती करना चाह रहे हैं आज के दिन में, ड्रोन से लाभ कितनों को मिलेगा? तो ये बहुत ज़्यादा कागजी और एक इमेजिनेटिव बजट है, लेकिन जो राहत देने की बात थी मध्यम वर्ग को, महिलाओं को, पेशेवर लोगों को, मिडिल क्लास को, उसे बहुत दूर रखा अपने आप को इस बजट में वित्त मंत्री महोदया ने। तो निराशा लगी है क्योंकि अब रिकवरी हो रही है कोरोना के बाद। बेहतर होता कि गृहिणियों के, लोगों के, परिवार के जेब में पैसा जाता। जो लोग मध्यम वर्ग के लोग जूझ रहे हैं सौ रुपये पेट्रोल के दाम से, महँगाई से सामना नहीं कर पा रहे हैं, उनको संबल देने का समय था, मरहम लगाने का समय था। लेकिन जो खाई है अमीर गरीब की इतनी बढ़ गई है, पाँच करोड़ लोग गरीबी रेखा से नीचे आ गए हैं और जो सबसे अमीर सौ लोग देश में हैं उनकी संपत्ति खरबों खरबों बढ़ गई है। तो ये जो खाई है ये देश के लिए बहुत नुकसानदेही है।
सर, इसके साथ साथ कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, उन्होंने जब ट्वीट किया कि जीरो सम गेम है, उस पर वित्त मंत्री ने जो है वो हिट बैक किया। उन्होंने कहा कि UP type, typical UP style का जवाब है। What do you have to say on that sir? उस पर क्या कहना
नहीं, बहुत निराशाजनक है क्योंकि उन्होंने जो उनका जवाब था वो एक प्रांत, एक स्टेट, एक बहुत बड़े सूबे के लोगों का अपमान किया है। इस तरह का मजाक उड़ाना या व्यंग कसना एक जिम्मेदार पद पर बैठे व्यक्ति के लिए शोभा नहीं देता। और उत्तर प्रदेश में चुनाव भी है, चुनाव ना भी हो फिर भी एक पब्लिक स्टेटमेंट देना, उसकी तुलना इतने एक नकारात्मक तरीके से करना मैं समझता हूँ बड़ा गलत है। उसको उसके लिए रिग्रेट पेश करना चाहिए क्योंकि राहुल जी ने कहा गलत नहीं कहा, भाई जीरो सम है, आप बड़े बड़े आंकड़े पेश कर रहे हो लेकिन लोगों की मदद करने में आप असफल रहे हैं। और जो उम्मीद लोगों की थी, किसानों का आपने बिल वापस कर दिया, लेकिन एक शब्द नहीं कहा कि एमएसपी पे हम गारंटी देंगे या लोगों को मदद करेंगे या जो कृषि के उपकरण है उस पर जीएसटी हटा देंगे, खाद, बीज, बिजली, पानी सबके दाम बढ़ रहे हैं तो किसान की आमदनी दुगनी करने की बात करते थे, अब उसकी आमदनी कम हो रही है, इस पर एक शब्द नहीं बोला वित्त मंत्री जी ने।
सर? इसके साथ साथ जो बात है वो निकल के आ रही है बेरोजगारी की, जो आपने भी मेंशन किया है, बेरोजगारी हो, प्राइस राइज का मुद्दा हो, पेट्रोल डीजल के दाम हो, उसको लेकर कहा यह जा रहा है कि नए रोजगार लाएँगे, नए मकान बनाएँगे, नई ट्रेनें चलाएँगे 400, उसके बाद कोशिश करेंगे कि कीमतें जो हैं उसको भी रेगुलेट किया जाए। ये जो कोशिश है करेंगे उसको कैसे देखते हैं आप?
अब देखिए, इस सरकार को बहुत साल हो गए हैं, पूर्ण बहुमत की सरकार है। पहले कहा था कि दो करोड़ रोजगार देंगे, अब वो साठ लाख पे आ गए हैं। और ये वादा किया था कि किसान की आमदनी दुगनी करेंगे। और देखिए, हर बजट में मध्यम वर्ग को राहत देने के लिए हमेशा बजट में जो टैक्स स्लैब्स होते हैं, जो रियायत होती है, उसको बढ़ाते हैं ताकि लोगों को कुछ टैक्स सेविंग हो सके। इस बार कोई सिर्फ कॉर्पोरेट टैक्स तीन परसेंट कम किया है, लेकिन मध्यम वर्ग का जो इनकम टैक्स का स्लैब था वो बिल्कुल मेंटेन किया, उसको कहीं राहत नहीं मिली है। ऐसे समय में जब छटनी हो रही है, आमदनी कम हो रही है, लोगों की नौकरी जा रही है, रोजगार खत्म हो रहे हैं, दुकानें बंद हो रही हैं, बिजनेस ठप हो रहे हैं, तो लोगों को मदद करने के बजाय सिर्फ एक विशेष वर्ग का ध्यान रखा गया है। और ये अच्छा मौका था क्योंकि चुनाव बहुत दूर हैं, तो सरकार चाहती तो एक मिडिल क्लास के लिए, नौजवानों के लिए, किसानों के लिए थोड़ा बहुत एक सिंपैथेटिक रवैया अपना सकते थे, जो उन्होंने नहीं किया।
मेरा आखिरी सवाल ये है कि आ, बहुत सारे लोग जो हैं, जो लीडर्स हैं, वो कह रहे हैं इसका इम्पैक्ट जो है five assembly going election going states में भी जो है वो होगा। आपको भी ऐसा लगता है कि जो ये बजट है इसका चुना, चुनावों पर असर रहेगा?
ना सिर्फ पाँच स्टेट्स पे लेकिन देश भर में पड़ेगा ना भाई। जो लोग उम्मीद लगाए बैठे थे, कब तक इंतजार करेंगे, कब तक हमारी आमदनी बढ़ेगी। और ऐसा नहीं है कि सरकार खर्चा नहीं कर रही है, सरकार खर्चा कर रही है लेकिन उनकी प्रायोरिटीज़ गलत हैं या जो लोग चाहते हैं वो प्रायोरिटीज़ नहीं है। पाँच स्टेट्स हैं, मणिपुर, गोवा, उत्तराखंड, पंजाब, यूपी। इन स्टेट्स में भाजपा का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहेगा, लेकिन इम्पैक्ट तो लंबा पड़ेगा कि लोग ने मौका दिया और उनके अरमानों पर जो पानी फिर रहा है, तो कहीं ना कहीं लोगों का जो नाराज़गी है उसका इजहार करेंगे वो लोग।
जी, तो ये थे Sachin Pilot जी हमसे बात करते हुए। कैंपस अभिषेक के साथ मैं सुप्रिया भारद्वाज, आज तक, दिल्ली।